नमस्कार, मैं हूँ अजीत, आप देख रहे हैं इंडिया न्यूज़। इस समय हमारे साथ बातचीत करने के लिए खास मेहमान सबसे लोकप्रिय और जिस हिसाब से हम कहें तो कोवैक्सीन के मुख्य शोधकर्ता वो हमारे साथ डॉक्टर संजय राय साहब मौजूद हैं। एम्स में कम्युनिटी मेडिसिन के हम कहें तो प्रोफेसर भी हैं। तो डॉक्टर साहब बहुत बहुत स्वागत है आपका इंडिया न्यूज़ में सर।
थैंक यू, नमस्कार।
डॉक्टर साहब, जिस हिसाब से बात करें कि चूँकि आपने ट्रायल रन किया है, शोध किया है, मुख्य शोधकर्ता आप हैं कोवैक्सीन के, लेकिन अब कोवैक्सीन की डोजेज लगने के बावजूद भी अब लोगों में डर है क्योंकि कोरोना उनको भी हो जा रहा है। आखिर वजह क्या है?
देखिए, इस समय दुनिया में 16 वैक्सीन जो हैं यूज हो रही हैं। रेगुलेटरी अथॉरिटी ने उनको अप्रूव किया हुआ है इन 16 वैक्सीन्स को। और आ, हिंदुस्तान में भी दो वैक्सीन है, तीसरी भी अप्रूव हो गई है, स्पुतनिक भी आने वाली है। आ, इनके सारे के क्लिनिकल ट्रायल्स हुए। क्लिनिकल ट्रायल डेटा के बेसिस पे ही बताया जा सकता है। क्लिनिकल ट्रायल में हम इफिकेसी निकालते हैं। इफिकेसी डिफरेंट टाइप की इफिकेसी होती है, अलग अलग चूँकि प्लेटफॉर्म यूज हुआ है। आप देखिए तो कहीं मैसेंजर आरएनए प्लेटफॉर्म हुआ है, कहीं एडिनोवायरस प्लेटफॉर्म हुआ है। ये जो है जो कोवैक्सीन की अगर आप हम बात करें तो टेस्टेड टेक्नोलॉजी है, पुरानी टेक्नोलॉजी है जिसपे पोलियो का हमारा वैक्सीन है, कई वैक्सीन इस टेक्नोलॉजी पे हैं। इसमें उसी वायरस को किल करके दिया जाता है। सो इनएक्टिवेटेड वायरस है इसमें। इसकी इफिकेसी जो है पहले 81 परसेंट इंट्रीम एनालिसिस में, फिर इंट्रीम एनालिसिस जो दूसरी हुई इसमें 78 परसेंट करीब 127 पार्टिसिपेंट्स पे किया गया था, जो पब्लिक डोमेन में डेटा है, अवेलेबल है सबका। आ, सबके ही इफिकेसी अलग अलग है। तो ये वैक्सीन की इफिकेसी हुई। तो कभी भी 100 परसेंट एक तो इफेक्टिव नहीं है कोई भी वैक्सीन दुनिया में, जितनी भी वैक्सीन इस समय यूज हो रही है। आ, साथ ही ये जो वैक्सीन इफिकेसी है या सीवियरिटी को एंड आपके सिम्टम्स को रोकने के लिए जो डिजाइंड होता है ये हमारा क्लिनिकल ट्रायल का, उसमें यह मेनली जो है उसको एड्रेस करते हैं कि सीवियरिटी कितनी हो रही है एंड सिम्टोमेटिक कोविड कितना हो रहा है। क्योंकि हम आ, उनसे हर डेली पूछते हैं कि क्या आपको कोई सिम्टम्स होना है या influenza like illness, fever, cough, sore throat, ये सब, और जिनको होता है उनको बुला के टेस्ट किया जाता है। आ, तो इसमें जो है सीवियरिटी का तो नहीं हुई। जब ये क्लिनिकल ट्रायल करते हैं उसमें एक अच्छे खासे पॉपुलेशन का जब कोविड हो जाता है तो फिर हम उसको अनब्लाइंड करते हैं। ये पूरी तरीके से प्रोसीजर ब्लाइंडेड होता है। मैं क्लिनिकल ट्रायल में मुझे नहीं पता होता है मैं किसको वैक्सीन दे रहा हूँ। फिफ्टी परसेंट को वैक्सीन लगती है, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट को वैक्सीन नहीं लगती है। न वैक्सीन लेने वाले को, जिनको इनोकुलेट कर रहे हैं उनको भी नहीं पता होता है कि उनको वैक्सीन लगी या क्या लगी, न ही एज ए इन्वेस्टिगेटर हमें पता होता है कि हम उनको क्या दे रहे हैं। बिल्कुल रिजेंबल होता है, कोई थर्ड पर्सन उसको जो है पैक करता है तो एक ही जैसा दोनों ही होता है, सिर्फ उस पर कोड अलग अलग होते हैं जो बाद में अनब्लाइंड करते हैं तब पाया जाता है कि अच्छा इतने लोगों को वैक्सीन लगी थी और इतने लोगों को प्लेसबो लगी थी। उस डेटा के बेसिस पे ये कहा जा सकता था कि ये एफिकेसी है। बट जब एक्चुअल इफेक्टिवनेस होता है, जब रोल आउट होता है वैक्सीन, जब रोल आउट हो गया तब हम एक्चुअल इफेक्टिवनेस देखते हैं कि रियली कितना इसका जो है इम्पैक्ट आ रहा है पॉपुलेशन लेवल पे। वह कंट्रोल सिचुएशन में होता है। जब रिसर्च कर रहे होते हैं तब होता है, उसको वैक्सीन इफिकेसी कहते हैं। मैं बार बार इसलिए कहता हूँ कि ज़्यादातर लोग ये डिस्कस करते रहते हैं इफेक्टिवनेस इफेक्टिवनेस, वह इफेक्टिवनेस नहीं होता। इफेक्टिवनेस होता है तब जब रियल रोल आउट होता है और तब हम देखते हैं कि उसका इम्पैक्ट कितना हो रहा है, यह एक्चुअल इम्पैक्ट होता है, उसको हम इफेक्टिवनेस बोलते हैं।
जी।
ये जो है आप जो बता रहे थे वह हाँ कुछ डेथ्स भी देखने को मिली हैं सारी वैक्सीन के साथ, लेकिन ओवरऑल अगर आप अनवैक्सीनेटेड ग्रुप से कंपेयर करें तो काफी ही कम है डेथ्स या सीवियरिटी। ऑलमोस्ट डेथ तो न के बराबर है देखा जाए तो, सीवियरिटी भी काफी कम है, बट 100% डेथ भी प्रिवेंटेड नहीं है, 100% सीवियरिटी भी प्रिवेंटेड नहीं है। लेकिन अनवैक्सीनेटेड से अगर हम कंपेयर करते हैं तो डेफिनेटली ये दोनों ही वैक्सीन जो है प्रोटेक्शन दे रही हैं। अभी तक का डेटा ये है, आज तक का डेटा ये है। आप, मैं अगर कहूँ तो दो तीन महीने पहले तक मैं बोलता था, क्योंकि जो भी स्टेप अवेलेबल लिटरेचर था, साइंटिफिक एविडेंस, उसमें मैं कहता था कि हंड्रेड परसेंट शायद प्रिवेंट करेगा क्योंकि यही अवेलेबल था।
जी।
अब जो है मैं नहीं मैं नहीं कह सकता, क्योंकि आज की डेट में जो भी ऑब्जर्वेशन है या एविडेंसेज है वो हंड्रेड परसेंट नहीं करते, बट आज की डेट में ये है कि प्रिवेंट कर रहा है। हो सकता है कल ऐसा हो कि नहीं कर रहा है, तो एटलीस्ट मैं पहला पर्सन हूँगा जो ये बोलने वाला हूँगा कि वह नहीं कर रहा है और इवन सीवियरिटी भी नहीं कर रहा है, लेकिन ऐसा आज की डेट तक नहीं है। तो ये तो हुई कि क्यों डेथ्स हो रही है ये सब। जी हाँ,
जी, डॉक्टर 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 राय साहब, मैं समझना चाहूँगा ये कि जिस हिसाब से डॉक्टर के के अग्रवाल की मौत हुई, उनकी दोनों डोज कंप्लीट हो चुकी थी, तो वजह क्या उस मौत की?
जी हाँ।
आपने कुछ इसके बारे में भी इन्वेस्टिगेशन किया, कुछ पड़ताल की कि आखिर वजह क्या थी? जब दो डोज लग गए उसके बाद जान क्यों जा रही है लोगों की?
हाँ जो उन, उन्होंने ली थी मैं बता दूँ वो कोवैक्सीन नहीं थी उनकी। लेकिन फिर भी कोई भी वैक्सीन हो क्योंकि हम सारी वैक्सीन की बात करते हैं चाहे वो कोवैक्सीन हो कोविशील्ड हो उसकी। लेने के बाद जैसा कि मैंने पहले बताया कि डेथ जो है कम हो रही है लेकिन हंड्रेड परसेंट प्रिवेंट नहीं कर रही है। चाहे डॉक्टर के के कॉल नहीं बहुत से हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स की डेथ हुई है कई मेरे जानने वालों की भी डेथ हुई है।
जी।
तो मैं एटलीस्ट मैं नहीं कहता हूँ कि हंड्रेड परसेंट प्रिवेंट करेगा बट जो डेटा देख के ये लगता है कि अभी भी जो है सीवियरिटी कम हो रही है डेथ कम हो रही है।
जी।
अगर आप कंपेयर करें अनवैक्सीनेटेड ग्रुप जिनको अभी एक भी वैक्सीन नहीं लगी उन लोगों को अगर प्रॉब्लम हो रही है कोविड हो रहा है और जिनको वैक्सीन लगने के बाद कोविड हो रहा है उनमें जो है सीवियरिटी कम है जिनको वैक्सीन लगी हुई है डेथ कम है। आ, तो इससे एक और भी आता है कि बहुत ज़्यादा कारगर नहीं रहा वैक्सीन इन्फेक्शन को रोकने में। आ, हाँ सीवियरिटी को रोकने में अभी तक है बट इन्फेक्शन को रोकने में आ, बैठे हुए हम टीवी पे डिस्कशन लोग कर देते हैं।
जी।
आल्दो ज़्यादातर पब्लिक हेल्थ एक्सपर्ट्स ये बातें नहीं करते हैं कि थर्ड वेव रोकना है अगर तो सबको वैक्सीन लगा दो। अगर इन्फेक्शन नहीं हो रहा है तो कैसे आप वैक्सीन से वेव को ही रोकने जा रहे हो अगर इन्फेक्शन पे कंट्रोल नहीं हो रहा है। हाँ सीवियरिटी कंट्रोल कि अगर कोई वेव आती है तो सीवियरिटी कम होगी जिनको वैक्सीन देने से। हमें ये बताना चाहिए लोगों को आपकी सीवियरिटी कम होगी डेथ कम होगा बट ये कहना कि कंप्लीटली जो है इन्फेक्शन नहीं होगा यह शायद सही नहीं है। लेकिन अगर हम नेचुरल इन्फेक्शन से कंपेयर करें कुछ कुछ लोगों को नेचुरल इन्फेक्शन हो जाता है और हुआ हुआ है। अगर उनसे तो ग्लोबल डेटा काफ़ी है एक साल का हमारे पास अवेलेबल जिस बेसिस पे कहा जा सकता है कि जो नेचुरल जिनको इन्फेक्शन एक बार हो चुका था वो लंबे ड्यूरेशन तक उनका प्रोटेक्शन है बेटर प्रोटेक्शन है और जो है सीवियरिटी ऑलमोस्ट उनमें न के बराबर है। एक बार किसी को नेचुरल इन्फेक्शन हो गया और वह बच गया जिसको हम कोविड सर्वाइवर की बात कर रहे हैं तो उनमें जो है सीवियरिटी होने के चांसेस अगर री इन्फेक्शन होता भी है तो बहुत ही कम है। एक तो री इन्फेक्शन के चांस नहीं है कम है, बहुत ही कम चांस है और अगर री इन्फेक्शन होता भी है तो सीवियरिटी का ऑलमोस्ट चांस न के बराबर है। जो ग्लोबल डेटा है सत्रह सत्रह करोड़ से ज़्यादा लोगों को अभी तक हो चुका है रिपोर्टेड है होने को तो इससे कई टाइम ज़्यादा हुआ होगा बट सत्रह करोड़ लोगों को जो है पूरी दुनिया में रिपोर्टेड ये है कि उनको कोविड जो है हो चुका है कंफर्म कोविड है।
जी।
तो उन उनको अगर कंपेयर करें हम वैक्सीनेटेड ग्रुप से तो वो बेटर प्रोटेक्टेड है जिनको कोविड हो गया। लेकिन अगर अनवैक्सीनेटेड ग्रुप से और वैक्सीनेटेड ग्रुप की हम बात करें तो जिनको वैक्सीन लगा है वो बेटर प्रोटेक्टेड है।
लेकिन डॉक्टर संजय साहब जैसा समझना चाहेंगे कि आप प्रोडक्शन की बात कर रहे हैं, लेकिन समस्या यहाँ पर यह भी है कि कुछ लोग ऐसे हैं जिनमें अब हम कहें तो इम्यूनिटी वो बनने में बड़ी दिक्कतें हो रही है। कई समस्या ये भी है, शायद ये रीजन है मेन जिसकी वजह से ये जो तमाम वायरस है वो इफ़ेक्ट ज़्यादा कर देता है बॉडी में और फिर से अटैक कर देता है।
हाँ मैं बता रहा हूँ इम्यूनिटी का एक तो कंसेप्ट थोड़े सा जो है मिथ ज़्यादा है इम्यूनिटी के बारे में। ये बहुत ही कम्प्लेक्स मैकेनिज्म है। ऐसा नहीं है कि इम्यूनिटी जो है आईजीजी लेवल को ही इम्यूनिटी कहा जाता है। जो कंसेप्ट है लोगों में कि आईजीजी लेवल हमने वैक्सीन ले लिया या नेचुरल इन्फेक्शन हुआ जो लोग बातें करते रहते हैं कि तीन महीने के बाद एंटीबॉडीज चली चली जाती है।
जी।
एक्चुअली सिर्फ़ एंटीबॉडीज ही डिटरमाइन नहीं करता आपकी इम्यूनिटी को कि आप प्रोटेक्टेड हैं या नहीं प्रोटेक्टेड हैं। यह एक कम्प्लेक्स मैकेनिज्म है जिसमें कई तरह की इम्यूनिटी प्ले करती है, सेलुलर इम्यूनिटी होती है, ह्यूमरल इम्यूनिटी होती है। यह एक उसका थोड़ा सा हिस्सा है आईजीजी बनना। आईजीजी जो है आ, आपका ज़ीरो भी हो तो भी कोई ज़रूरी नहीं है कि आप प्रोटेक्टेड नहीं है। आ, जो हमेशा लेके और बहुत अच्छा आईजीजी भी हो और तो भी हो सकता है आप प्रोटेक्टेड ना हो। मैं दोनों का एग्ज़ाम्पल दे देता हूँ।
जी।
नेचुरल इन्फेक्शन अगर हो गया उसके बाद अगर आईजीजी आपका कम भी हो गया, क्योंकि आईजीजी कब बढ़ता है? जब हमें कोई इन्फेक्शन होगा तो उसको मारने के लिए फिर शरीर जो है तुरंत बनाएगा एंटीबॉडीज और बढ़ेगा। अगर मैं ऐसे ही बिना मास्क का घूमता रहूँ, एक बार नेचुरल इन्फेक्शन हो गया है मुझे, तो शरीर अब प्राइम्ड हो गया है इन्फेक्शन से लड़ने के लिए। इम्यूनोलॉजिकल मेमोरी भी मैं डेवलप कर चुका हूँ और आईजीजी अभी कम था, लेकिन जहाँ वायरस आएगा शरीर जो है तुरंत जो है मेरा इम्यून सिस्टम एक्टिव होगा और उस वायरस को न्यूट्रलाइज करेगा, तो आईजीजी हाई बन जाएगा उस समय। और जितनी बार आता वायरस के संपर्क में मैं आता रहूँगा, आईजीजी लेवल बनता रहेगा और हम प्रोटेक्टेड रहेंगे। लेकिन अगर हमने हमेशा अपने आप को प्रोटेक्ट करके रखा तो आईजीजी लेवल कुछ समय बाद जो है वो थोड़ा सा कम हो, होने लगता है। आ, और लेकिन वो कम होने का मतलब ये नहीं कि आप प्रोटेक्टेड नहीं है। वो जब भी वायरस संपर्क में आता है तो वह तुरंत जो है इम्यून सिस्टम हमारा एक्टिवेट होता है और उनको जो है न्यूट्रलाइज कर देता है। और देख लीजिए, मैं पब्लिकेशन की बात नहीं करता हूँ तो बहुत ज़्यादा एक साल में पब्लिकेशन आ गए। आप खुद ऑब्जर्व कर लीजिए कि जिनको नेचुरल इन्फेक्शन हुआ उनको जो है, चाहे वो धारावी हो चाहे दिल्ली का कोई भी एरिया हो जहाँ पे था, पिछले साल एक साल हो गए, उनकी अगर आईजीजी करें तो हो सकता है कम हो, बट वो प्रोटेक्टेड है। इतना हाईली इन्फेक्शियस वेरिएंट भी सर्कुलेशन में था, फिर भी जो वहाँ से केसेस बहुत ही कम है, न के बराबर है। पिछले साल धारावी जो है हम बिल्कुल सबसे ज्यादा चर्चा में था, एक छोटे एक एरिया से जो है दो तीन किलोमीटर स्क्वायर किलोमीटर में वो एरिया है, दुनिया में सबसे ज्यादा केसेस आ रहे थे एक जगह से, तो वो था धारावी, पूरी दुनिया में इसकी चर्चा हो रही थी। इस बार क्यों नहीं चर्चा हुई? तो ये सब है। लेकिन नेचुरल इन्फेक्शन का जो आपने कहा कि सॉरी इम्यूनिटी की बात तो आईजीजी लेवल नहीं है।
इम्यूनिटी का।
इम्यूनिटी जो है आपका हो सकता है आप प्रोटेक्टेड हो। मैं दूसरा कहा कि आपका बहुत ही हाई अगर मान लीजिए आईजीजी लेवल है, फिर भी आप प्रोटेक्टेड नहीं हो सकते हैं। मान लीजिए आपको जो है किसी स्पेसिफिक एंटीजन आपने लिया, जैसे मान लीजिए मैसेंजर आरएनए का वैक्सीन लिया आपने और आपका जो है स्पाइक प्रोटीन, क्योंकि वो स्पाइक प्रोटीन के अगेंस्ट बनाता है एंटीबॉडीज, वह जो है काफी हाई बनाता है, बहुत ही अच्छा बनाता है, इसमें कोई शक नहीं है कि हाई लेवल ऑफ एंटीबॉडीज बनते हैं।
हम्म।
लेकिन ये जितने वेरिएंट हैं, जितने म्यूटेशंस हो रहे हैं, वो स्पाइक प्रोटीन में ही हो रहे हैं, बाकी प्रोटीन में उतने नहीं हो रहे हैं जितने स्पाइक प्रोटीन में हो रहे हैं। ये जितने वेरिएंट ऑफ कंसर्न, चार वेरिएंट ऑफ कंसर्न है हिंदुस्तान में भी, जो दो हमारा वेरिएंट है मेनली, जो एक तो वन सिक्स वन सेवन है जिसका लिनेज टू है, और वन सिक्स वन एट, ये, ये सारे जो है वेरिएंट जो है सबके स्पाइक प्रोटीन में ही म्यूटेशन हैं। तो अगर स्पाइक प्रोटीन में इतना म्यूटेशन हो गया कि वायरस चेंज हो गया, और तो एग्जिस्टिंग इम्यूनिटी आपकी जो आईजीजी लेवल बहुत ज्यादा भी है उसको स्केप करने की संभावना हो सकती है, उसको बाईपास कर सकता है, क्योंकि वह आईजीजी उस वायरस को रिकॉग्नाइज नहीं करेगा, क्योंकि वो किसी दूसरे स्पाइक प्रोटीन के लिए बना था। ठीक है, तो ये इसकी संभावना है। आप देख के खुश होते रहे कि मेरा आईजीजी लेवल बहुत है, इसीलिए हम लोग आईजीजी कराने की सलाह नहीं देते हैं। आ, वह कौन सा वायरस आया है उस पर डिपेंड करता है। अगर कंप्लीटली चेंज है, और ये हुआ अभी साउथ अफ्रीका ने एक पब्लिश किया था दो तीन महीने पहले paper New England Journal of Medicine में, इन इन्हीं सबों को हम एविडेंस कहते हैं कि एस्ट्राजेनेका की वैक्सीन जो है बिल्कुल ही उनके वेरिएंट पे काम नहीं कर रही है, टेन परसेंट इफिकेसी उन्होंने दिखाई थी और इसलिए उन्होंने वैक्सीन वापस की थी। तो ये सब है कि आपका आईजीजी रहे, बट वह चूंकि वेरिएंट इतना चेंज हो गया है कि वो नहीं करेगा, क्योंकि वो आईजीजी एक स्पेसिफिक है। अगर ब्रॉड स्पेक्ट्रम आईजीजी है जैसा कि हमारे नेचुरल इन्फेक्शन में बनता है, तो वह अभी तक किसी भी वेरिएंट से लड़ने की क्षमता रख रहा है। जी हाँ।
तो कैसे कैसे होगा ये, कैसे पॉसिबिलिटीज होगी और कैसे, क्योंकि अभी भी डर है लोगों में, क्योंकि अभी भी खौफ है कि कभी भी कुछ भी इस वायरस का अटैक फिर से आउट हो सकता है, फिर से हम ग्रसित हो सकते हैं कोरोना से। तो इसको रोकने के लिए अब क्या तरीका है, क्योंकि वैक्सीनेशन का आपने पूरा किया, मुख्य शोधकर्ता आप रहे, अब कैसे तीसरी वेव की जो बात कही जा रही है, या फिर इस वेव में, तीसरी वेव में ऐसा नहीं है कि बच्चे ही इन्फेक्टेड हो, कोई भी हो सकता है तीसरी वेव में, हो सकता है मैं भी हूं, कोई भी हो सकता है। तो ऐसे में हम कैसे अपने आप को प्रोटेक्ट करें, कैसे बचाव करें, तरीका क्या होगा?
देखिए, कोई भी पहली बात कि किस लेवल का आ सकता है, आ, कोई भी वेव या ये वो डिपेंड करता है कि क्या एजेंट नया हो गया है या एजेंट होस्ट इन्वायरमेंट, तीन फैक्टर को लेके हम बात करते हैं।
होस्ट की मैं पहले बात कर लूँ कि क्या होस्ट सस्टेनेबल है, मतलब जिनको इन्फेक्शन हो सकता है लोगों को, तो वह जो है इन्फेक्शन हो सकता है। इसको जो है डिमॉन्स्ट्रेट कैसे कर सकते हैं कि कितने लोगों को नेचुरल हो गया और कितने लोगों को नहीं हुआ है, वो बेस्ट होता है सीरो सर्वे। सीरो सर्वे से ही हमें पता चलता है कि इन्फेक्शन की दर कितनी है।
हम्म।
टेस्ट करने से नहीं पता चलता, आप सबका टेस्ट नहीं कर सकते हैं। टेस्टिंग स्ट्रेटजी इस समय गाँव में बहुत से लोगों को हुआ, कोविड हुआ लेकिन टेस्ट नहीं हो पाया, तो इसलिए आप टेस्टिंग से नहीं लेकिन सीरो सर्वे करके पता किया जाता है कि कितने परसेंट पॉपुलेशन को जो है इन्फेक्शन हुआ है। अगर ज़्यादातर पॉपुलेशन को इन्फेक्शन हो गया है किसी भी जगह पे, तो फिर वहाँ के लोगों को डरने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इसी को हम हर्ड इम्यूनिटी करते हैं कि जो जिनको इन्फेक्शन नहीं हुआ था वो भी इनडायरेक्ट वे में प्रोटेक्टेड रहते हैं। हर्ड इम्यूनिटी का भी जैसा मैं सुनता रहता हूँ डिस्क्रिप्शन टीवी पे, मुझे कई बार हँसी आती है और मैं इन क्लिप्स को रखता हूँ अपनी टीचिंग के लिए, जो एमडी स्टूडेंट्स को पढ़ाता हूँ कि देखो हर्ड इम्यूनिटी का नए नए डेफिनेशन रोज बैठ के हमारे एक्सपर्ट दे रहे हैं। तो उस हर्ड इम्यूनिटी इसी को कहते हैं जो इनडायरेक्ट वे में उनको प्रोटेक्ट करना, जिन जो इम्यूनाइज नहीं है, ठीक है।
यानी हम एक सरल भाषा में बात बात लोगों को समझाएँ, अपने जो दर्शक हैं उनको ये समझना चाहिए कि जहाँ पे सबसे अधिक लोग प्रभावित रहे हैं किसी भी इन्फेक्शन से, चाहे वो कोरोना हो या कोई और इन्फेक्शन, तो उन जगहों पर दूसरा अटैक या तीसरा अटैक आने की संभावनाएँ बहुत कम होती हैं।
सो एक
आप ये कहना चाह रहे हैं?
बहुत कम, हाँ बहुत कम हो जाएगी। और सत्तर परसेंट के आसपास जो है या उससे ज्यादा अगर लोग इन्फेक्ट हो गए हैं तो जो बाकी जो है बीस से तीस परसेंट लोग बचे हुए हैं उनको भी इन्फेक्शन होने की संभावना कम हो जाती है। मैं पेन से समझा सकता हूं कि क्यों ऐसा होता है, अगर आप चाहें तो।
जी बताइए। बिल्कुल बिल्कुल बताइए।
देखिए ये होता क्या है कि जैसे ये दो तीन आपके मान लीजिए एक आदमी एवरेज दो को कर रहा है इन्फेक्ट, तो ये एक आदमी को इन्फेक्शन हुआ या दो को किया, वह दो जो है फिर दो को कर दिए, चार ऐसे फैलता जाता है, चार से आठ, आठ से सोलह होते जाते हाँ हाँ चेन सिस्टम।
चैन सिस्टम, जी चैन सिस्टम, हाँ
लेकिन मान लीजिए अगर ये दो लोग यहाँ पे हैं, पहले से नेचुरल इन्फेक्शन इनको हो चुका है, अब ये वायरस यहाँ पे आया तो यह दो को इन्फेक्ट नहीं करेगा, तो क्या होगा, इसकी यहीं पे डेथ हो जाएगी, क्योंकि वह एटमॉस्फेयर में बहुत दिनों तक नहीं रहेगा। ठीक, उसको हमेशा होस्ट चाहिए सर्कुलेशन में रहने के लिए।
जी।
तो उसके बाद ये जब आगे नहीं बढ़ेगा तो यहाँ पे जो लोग अभी अनवैक्सीनेटेड हैं या जिनको नेचुरल इन्फेक्शन नहीं हुआ है वो भी हो सकता है प्रोटेक्ट हो जाएंगे। ठीक है, आ, क्योंकि अब वायरस वहां ये दोनों दो को के पास पहुंचा, लेकिन ये दोनों जो है पहले से इम्यूनाइज थे, वैक्सीन लेके इम्यूनाइज थे या आपका नेचुरल इन्फेक्शन हो गया। ये लोग अनइम्यूनाइज्ड हैं, या तो इनको नेचुरल इन्फेक्शन भी नहीं हुआ था इनको, और न ही इनको अभी जो है वैक्सीन लगी थी। लेकिन अब वायरस की एक लाइफ है, ये सेल्फ लिमिटिंग वायरस है, कुछ दिनों बाद अपने आप इसकी डेथ हो जाती है। तो इसलिए जो है वह आगे प्रोपगेशन नहीं होता और इसी तरीके से नेचुरल डेथ होती है, चाहे कोई भी पुराने जितने इन्फेक्शन आए और इसी तरीके से डेथ हुई। हमारी स्वाइन फ्लू आया 2009 में, ऐसे ही डेथ हुआ। 1918 में जो स्पेनिश फ्लू आया था, इसी तरह ये नेचुरल वे है कंट्रोल होने का। सो सूनर या लेटर नेचुरल वे में तो कंट्रोल होते ही हैं और वो नेचुरल इन्फेक्शन से होते हैं। लकली इस बार वैक्सीन आ गया हमारे पास और दुनिया में 15-16 वैक्सीन इतनी जल्दी एक साल डेढ़ साल के अंदर आ गए, तो शायद इस पे जो है सीवियरिटी को कम करने में ज़्यादा मदद मिलेगी और रोकने में भी मदद मिलेगी। लेकिन अब देख के ये लग रहा है कि सिर्फ नेचुरल इन्फेक्शन के बाद ही जो है हर्ड इम्यूनिटी आएगी। मैंने भी 2-3 महीने पहले तक कहा था अवेलेबल लिटरेचर पे कि हर्ड इम्यूनिटी जो है दो बोथ नेचुरल इन्फेक्शन और वैक्सीन को मिला के आएगी, सत्तर परसेंट के आसपास हो जाए, बट वो नहीं होगा। वैक्सीन का जो सबसे बड़ा बेनिफिट होगा, सीवियरिटी कम होती रहेगी, बट ग्रेजुअली लोग इन्फेक्ट होते रहेंगे और सीवियरिटी उनको नहीं हो रही है, डेथ नहीं हो रही है, तो अपने आप जो है इस ये इतनी बड़ी प्रॉब्लम नहीं रहेगी। और जब एक अच्छा खासा हिस्सा आपका पॉपुलेशन का इन्फेक्ट हो जाएगा तो इम्यूनिटी, हर्ड इम्यूनिटी आ जाएगी और ग्रेजुअली जो है वायरस जो है इकाद इकाद कभी होते रहेंगे, वो एंडेमिक टाइप होता रहेगा।
ये हम कब तक मान के चले, ये वेव, ये ये हार्ड इम्यूनिटी कब तक डेवलप हो जाएगी, कितने साल उसके लग सकते हैं?
देखिए, हम लोग इसीलिए कहते हैं कि उसके लिए ये कराया जाए, सीरो सर्वे जो है बेस्ट ये है। और जहाँ पे सीरो सर्वे ये बताता है कि कम इन्फेक्शन रेट है वहाँ पे वैक्सीनेशन उधर किया जाए, जहाँ पे ज़्यादा हो गया है वहाँ वैक्सीन करके it's a wasteful expenditure. आप जो है देखे कोई एडिशनल बेनिफिट नहीं है। मुझे अगर नेचुरल इन्फेक्शन हो गया, मुझे वैक्सीन दे के आप उसको वेस्ट कर रहे हैं, उसका कोई अभी तक एक भी एविडेंस नहीं है जो ये डिमॉन्स्ट्रेट करे कि एडिशनल बेनिफिट है नेचुरल इन्फेक्शन के बाद। ये कहना कि हाँ
यानी हम आम, डॉक्टर संजय सर, संजय सर एक छोटा सा बात, यानी हम आम अगर लैंग्वेज में लोगों को समझाएँ, यानी अगर मैं इफेक्टेड हो गया कोरोना से तो मुझे वैक्सीनेशन की जरूरत नहीं है, वैक्सीनेशन जरूरत उसको है जो मेरे परिवार में है जिनको कोरोना अभी अटैक नहीं किया, यानी कोरोना का अटैक उनको, यानी कोरोना उनको चपेट में नहीं लिया है, उनको वैक्सीनेशन पहले जरूरी है, बाद में मुझे जरूरत है। कहना आप ये चाह रहे हैं?
जी, मैं यही कहना चाहता हूं कि जी आपको बाद में भी जब तक एविडेंस ना जाए कि आपको एडिशनल बेनिफिट मिलने वाला है तब भी मैं नहीं कहूंगा। आज की डेट तक जो एविडेंसेज हैं वो ये सजेस्ट करते हैं कि नेचुरल इन्फेक्शन बेटर प्रोटेक्शन दे रहा है। जिन लोगों को नहीं हुआ है, आपके परिवार में जिन लोगों को नहीं हुआ है, उनको वैक्सीन दिया जाए बिल्कुल, क्योंकि वैक्सीन जो है सीवियरिटी कम कर रहा है, डेथ कम कर रहा है, तो वह अभी तक जो भी हमारे पास एविडेंसेज हैं इसलिए उनको देना जरूरी है। लेकिन जिनको हो गया है उनको देना जरूरी नहीं है या नेसेसरली वेस्ट होगा। बहुत से लोगों को जरूरत है, इतना डिमांड ज्यादा है, सप्लाई कम है पूरी दुनिया में, हिंदुस्तान में नहीं पूरी दुनिया में सप्लाई कम है, डिमांड ज्यादा है।
लेकिन डॉक्टर संजय, आज तो आज तो आज तो रेस उनकी लगी है, आज तो दौड़ वो लोग रहे हैं जिनको कोरोना हो चुका है, वही भाग रहे हैं इंजेक्शन लगवाने।
अब वही कि ये जो जिन किसी ने अगर ये रूल बनाया है तो उसका साइंटिफिक बेसिस होना चाहिए। साइंस, इसीलिए मैं कहा कि एक साल में काफी एविडेंसेस जनरेट हो चुके हैं। ये समय है साइंस को यूज करने का, सिर्फ संभावनाओं का नहीं। संभावना मैं भी व्यक्त करता था जब पिछले साल 2019 दिसंबर में ये आया था, जनवरी फरवरी 2020 में मैं भी संभावनाओं व्यक्त करता था कि ये हो सकता है, क्योंकि इस वायरस के बारे में कुछ भी पता नहीं था।
जी।
उस समय संभावनाओं से काम चला सकते थे। आज की डेट में भी अगर आप संभावनाओं से काम चलाएंगे तो यही होगा कि आप जो है अननेसेसरली जो है साइंस को जो है सप्रेस करना चाहते हैं। और जो साइंटिफिक एविडेंस है मैं उसकी बात कर रहा हूं, मैं किसी भी गाइडलाइंस की नहीं बात कर रहा हूं। ग्लोबल जो है साइंटिफिक एविडेंस इतने ज्यादा हैं कि उसको यूज करने का टाइम आ गया है और उसका सदुपयोग होना चाहिए। वह जो है कि अभी भी संभावनाओं पे ही हम सब कुछ करते रहें, स्पेकुलेशंस करते रहें, उसका वक्त नहीं है। जी हाँ, रिजल्ट आने पे ये डिपेंड करता है।
जी। लेकिन अब ये कहा जा रहा है कि अगर बूस्टर डोज नहीं है तो आप हवाई यात्रा बाहर नहीं जा सकते, ये भी तमाम अब सवाल खड़े हो रहे हैं। तो क्या अब जिनको अगर बाहर जाना है छह महीने बाद अगर संभावनाएं खुल जाती हैं इंटरनेशनल फ्लाइटें, तो बिना बूस्टर डोज के हो जाएगा नहीं?
नहीं, ये तो देखिए नहीं, देखिए, अब ये तो आप लोग भी इस इशू को उठा सकते हैं कि जो भी ग्लोबल एविडेंस है उस उस बेसिस पे एक्शन होना चाहिए। बहुत सी नियम कानून इसलिए बनते हैं, उसका कोई साइंटिफिक बेसिस नहीं है, बट कुछ वेस्टेड इंटरेस्ट होगा। क्या वेस्टेड इंटरेस्ट होगा वह मैं उस पर बात नहीं करना चाहता। आज की डेट में यह है कि नेचुरल इम्यूनिटी जो है बेटर प्रोटेक्शन दे रहा है। पहले अगर इम्यूनिटी पासपोर्ट देना चाहिए किसी को, मुझे देना है क्योंकि उससे इन्फेक्शन ट्रांसमिट होने की संभावना कम है, उसको अगर रीइंफेक्शन होता भी है तो सीवियरिटी और डेथ होने की संभावना न के बराबर है। तो पहले उनको इम्यूनिटी पासपोर्ट देना चाहिए क्योंकि उनसे ट्रांसमिशन होने का खतरा कम है। वह हम नहीं कर रहे हैं, लेकिन वैक्सीन को हम ये दे रहे हैं कि वैक्सीन पे ही हो सकता है। अभी किसी कंट्री ने नहीं किया बट कल हो सकता है। ट्रेवल पासपोर्ट या ट्रेवल उसके लिए जो है इम्यूनिटी पासपोर्ट देने के लिए जो है कि अगर आप वैक्सीन लिए हुए हैं तो, तो इसका आपने डेफिनेटली मैं कह सकता हूं कि कोई साइंस का बेसिस नहीं है अगर आपने नेचुरल को हटा के इसी को सिर्फ दिया। आ, मेरे डिस्कशन में लोगों ने कहा बड़ा डिफिकल्ट है नेचुरल को पता करना, सारा डिजिटल डेटा है, जिसको एक बार कोविड हो जाता है, ऐसी बीमारी नहीं है सर्दी जुकाम कि उसको याद नहीं रहता है, अपना छोड़िए बाकी का भी याद रहता है, रिश्तेदारों का भी याद रहता है कि उसको कोविड हुआ था। तो इसलिए ये कहना कि ये पता करना डिफिकल्ट है, ये लॉजिक नहीं हो सकता कि नेचुरल इन्फेक्शन को क्यों नहीं आप महत्व दे रहे हैं। तो है और भी कुछ साइंस के अलावा भी बहुत कुछ प्ले करता है और उस बेसिस पे अगर कोई करता है तो अलग बात है।
आज की डेट में द बेस्ट प्रोटेक्टेड पर्सन वही है जिसको नेचुरल इन्फेक्शन है। इसलिए अगर आप इम्यूनिटी पासपोर्ट देते हैं तो उसको दे सकते हैं, तब आप वैक्सीन वालों को भी कंसीडर करें, लेकिन पहले उनको देना पड़ेगा।
जी, चलते चलते सर,
लेकिन रूल कुछ भी बनाया जा सकता है।
जी चलते चलते एक समझना चाहेंगे कि जैसे मुझे अगर कोवैक्सीन की पहली डोज लगी, अब मार्केट में उपलब्ध नहीं है, एक डर का माहौल है, मेरा एक्सटेंशन पीरियड भी और निकल गया, फिर ऐसे में सेकेंड डोज अगर मेरे एक्सटेंशन पीरियड खत्म होने के बाद, यानी अगर 28 दिन के बाद जो एक्सटेंशन पीरियड है वो भी खत्म होने के बाद से अगर मिल जाती है तो क्या वो कारगर होगी या नहीं?
जी हाँ। जी जी हाँ। चार से छह हफ़्ते बाद सेकेंड डोज लगवानी है, कोवैक्सीन की मैं बात कर रहा हूँ। लेकिन अगर छह हफ़्ते तक भी नहीं मिलती, आठ और दस हफ़्ते में भी मिलती है, बारह हफ़्ते में भी मिलती है, तो जो एविडेंसेज हैं वो आप प्रोटेक्टेड हैं, लेकिन उस बीच में उतने बढ़िया प्रोटेक्टेड नहीं है कि अगर आप मान लीजिए तीन महीने तक, तो प्रोटेक्शन लेवल जो है सेकेंड डोज लेने के दो हफ़्ते बाद होता है। लेकिन अगर सेकेंड आप बारह हफ़्ते पे ले रहे हैं तो ऐसा नहीं है कि ओवरऑल प्रोटेक्शन आपका कम हो जाएगा, प्रोटेक्शन वही रहेगा, लेकिन इस बीच में आप प्रोटेक्टेड नहीं है, क्योंकि अगर आप चार हफ़्ते बाद ले लेते तो उसके दो हफ़्ते बाद आप ये माना जाता है कि आप बेटर प्रोटेक्टेड हैं, हंड्रेड परसेंट तो नहीं बट बेटर प्रोटेक्टेड हैं। लेकिन अगर आपका आठ हफ़्ते या दस हफ़्ते या बारह हफ़्ते डिले हो गया तो इस ये जो डिले हो रहा है उस बीच में आप प्रोटेक्टेड नहीं है। लेकिन से, सेकेंड डोज लेने के दो हफ़्ते बाद ऑलमोस्ट आप वैसे ही प्रोटेक्टेड हैं जैसे चार हफ़्ते बाद लेंगे। जी हाँ।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर संजय सर, आपने पूरी बात बताई। सबसे महत्वपूर्ण बात यह आपने बताई कि कैसे जो लोग इन्फेक्टेड यानी कोरोना प्रभावित लोग हैं उनको डोज की प्राथमिकता को छोड़ उनको डोज की प्राथमिकता देनी चाहिए जो कोरोना प्रभावित नहीं हुए हैं। तो बहुत बहुत धन्यवाद सर, आप लोग देखते रहिए India News.